वेलो दोस्तों वेलकम बैक टू माइटूब चैनल मेरा नाम सपना कुश्वाह है और आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि जब भी आप इंटोफू देने जाएं तो किस किन-किन बातों का ध्यार रखें मोस्ट इंपोर्टेंट की ये बात हमेशा याद रखें कि जहां भी आप इंटोफू देने जा रहे हैं पहले उसके बारे में उसकी कंपनी के बारे में वेपसाइट सब कुछ चेक कर लें क्योंकि आजकल फ्रॉड बहुत चल रहा है कई सारी फ्रॉड कंपनियां भी होती है तो पहले आप अच्छे से उस कंपनी के बारें पदा करें कि उस कंपनी को कितना टाइम हो गया है उसमें कितने एंप्लॉईज हैं कबसे काम कर रहे हैं और उस पे सेल्डे टाइम से मिल इन बातों का जरूर ध्यार रखें आप प्लीज मेरी आप से रिक्वेस्ट है कि कहीं भी आप जाए इंटोविदेने के लिए इन बातों को आप जरूर ध्यान दें कि ये कब से चल रही है और कितने एंप्लॉईज में काम कर रहे हैं और एक सबसे एंपोर्टेंट बात ये कि आप कभी भी इंटोविदेने जाएं तो कभी भी डरे नहीं क्योंकि जो सामने इंसान है जो आपका इंटोविदेने जाएं तो कभी इंटोविदेने जाएं तो कभी इंटोविदेने जाएं तो कभी इंटोविदेने जाएं तो कभी भी इंटोविदेने जाएं तो कभ इन्सान में अगर आप में confidence है तो आपका selection पक्का है दरे नहीं selection होगा नून हो ना होगा तो होगा नहीं होगा कोई जान तो आपकी ले नहीं लेगा ना तो आपका जो भी बोलना हूं बोलें वो आपसे आपका इंट्रोड़क्शन पूछेंगे कि आपका नाम क्या है आपने पहले कहां जॉब किया है और आपके बारे में डीटेल्स पूछेंगे तेल में सम्थिंग अबाउव यूर सेल्फ यह चोटी-चोटी से कॉश्चन से यह आप से सि जब मैं भोपा लाई तो जब भी मैं इंट्रोड़ दिने जाती थी तो मैं बहुत डर जाती थी कि पता नहीं क्या पूछें और घबरा जाती थी लेकिन जैसे-जैसे दीरे-दीरे मैंने जॉब किया फिर एक्सपिरियेंस हुआ मुझे फिर मैं दोसी जंगे गई जॉब कि आज आप मैं किसी के सामने भी बात कर सकती हूँ तो इतना मैंने उस चीज से यही सीखा है कि सामने वाला इंसान भी इनसान ही है भगवान नहीं है तो जो भी आपको बोला है बिल्कुल बोलिए डरिये नहीं जो भी आपसे पूछा जाए उसका जवाब दीजे ठीक है और अगर आपको लगता है कि वीडियो आपके काम की है तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू